हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। मैं हूं आपका दोस्त रॉबिन सिंह और दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल रॉबिन बुटीक में। दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा, अगर आप कोई ऐसा सूट बना रहे हो जिसका गला पीछे से छोटा है, छोटे से मतलब होता है एक इंच, दो इंच, तीन इंच या फिर चार इंच तक। चार इंच तक का जो कोई गला बनता है वो छोटे गले में आता है। तो छोटे गले का जब कोई आप सूट बनाते हो उसकी कटिंग कैसे की जाती है आपको आज की वीडियो में सीखने को मिलेगा। और फ्रेंड्स साथ ही साथ मैं आपको ये भी बता देता हूँ कि अगर आप स्टिचिंग का शौक़ रखते हो, घर बैठ के सिलाई सीखना चाहते हो तो आप हमारा ऑनलाइन स्टिचिंग कोर्स ज्वाइन कर सकते हो। स्क्रीन के ऊपर आपको दो नंबर दिखाई दे रहे होंगे, इन नंबर पर कॉल करके आप पूरे कोर्स की डिटेल्स ले सकते हो। तो फ्रेंड्स अब शुरू करते हैं आज की वीडियो और सीख लेते हैं कुछ नया। तो फ्रेंड्स जैसा कि आप देख सकते हो मेरे पास ये एक सूट है और पुराना सूट है और इस सूट का जो गला पीछे से बड़ा है, कितना बड़ा गला ये आपको मैं नाप के दिखाता हूँ। यहाँ से लेकर यहाँ तक टोटल ये जो गला है लगभग साढ़े सात इंच का गला है। और दोस्तों लेकिन आज की जो वीडियो जिसमें मैं आपको गला बताने जा रहा हूँ वो है छोटा गला। अब पहले ये समझ लेते हैं कि बड़े गले में और छोटे गले में फ़र्क क्या होता है जब आप कटिंग करते हो। तो दोस्तों सबसे बड़ी जो बात वो होती है, जब भी आप कोई ऐसा सूट बनाते हो जिसका गला पीछे से बड़ा है तो उसका हमें जो तीरा है ना या शोल्डर ये कम लेना पड़ता है और उसी हिसाब से आर्म होल लेने पड़ते हैं। क्योंकि दोस्तों बड़ा गला जो होता है पहनने के बाद इस प्रकार से ये देखिए पीछे से गला बड़ा है और ये पहनने के बाद इस प्रकार से गला फैल जाता है। तो तीरा हम कम लेते हैं और अपने आप वो बाद में एडजस्ट हो जाता है जितना भी किसी का तीरा होता है चौदह या फिर पंद्रह इंच। लेकिन जब आप पीछे इसको ऐसा गला बना रहे हो जो पीछे से एक इंच या फिर दो इंच है तो वो क्या है कि इस तरह से फैल नहीं पाता, क्योंकि यहाँ पे स्पेस ही नहीं है। ये देखिए यहाँ पे कितना बड़ा स्पेस है, लेकिन जब गला छोटा तो वो फैल ही नहीं पाता। इसलिए उस तरह के जब हम सूट बनाते हैं तो उसमें आपको जो तीरा है वो पूरा ही लेना पड़ता है जितना किसी का होता है। मान लीजिए किसी का तीरा चौदह है तो चौदह लेना पड़ेगा, पंद्रह है तो पंद्रह लेना पड़ेगा। तो दोस्तों किस प्रकार से कटिंग होगी छोटे गले की, आज की जो वीडियो इसमें मैं आपको दिखाता हूँ कि मेरे पास ये एक प्लेन कपड़ा है, बिल्कुल प्लेन कपड़ा मैंने इसलिए लिया है ताकि आपको मार्किंग जो है अच्छी तरह से नज़र आ सके। तो सबसे पहले दोस्तों करना क्या है आपको, जो भी मेज़रमेंट है मैं आपको एक तैयार मेज़रमेंट के अनुसार इसकी कटिंग बताऊंगा। जो मेन फोकस होगा वो होगा शोल्डर पर और आर्म होल पर, कि छोटा गले का जब आप सूट बनाते हो तो किस हिसाब से आपको शोल्डर और आर्म होल लेने हैं। तो सबसे पहले दोस्तों क्या करेंगे, इसका फ्रंट वाला पार्ट काटेंगे। तो फ्रंट वाले पार्ट काटने के लिए आपको करना क्या है, इस कपड़े को इस प्रकार से बिछाना है। और कितना बिछाना है दोस्तों वो डिपेंड करता है आप सूट का जो घेर है यानी इसका जो फ्लेयर वो कितना रख रहे हो। तो दोस्तों सबसे पहले कपड़े को इस प्रकार से बिछाने के बाद ये देखें, ये मैं इसको बिछा रहा हूँ और मैं आपको बताता हूँ इसका घेर कितना है। इस सूट का जो तैयार जो घेर है दोस्तों वो है इक्कीस इंच। तो उसमें करना क्या है आपको, ये देखिए यहाँ से आपको डेढ़ इंच तो लेना है, चाक जब फोल्ड हो जाएगा। और इक्कीस का आधा कितना होता है, साढ़े दस। तो साढ़े दस देखिए कहाँ पर आ रहा है, साढ़े दस आएगा आपको इस जगह पर। थोड़ा इसको और फोल्ड करना पड़ेगा इस प्रकार से। तो मैं आपको दोबारा दिखाता हूँ ना आपके, ये तो साढ़े दस इंच तो हो गया इसका टोटल घेर यानी इक्कीस इंच, और डेढ़ इंच यहाँ पर आगे फोल्ड हो जाएगा इस प्रकार से। दोस्तों ये अब ये जो मैंने निशान है जो लगाया, इस निशान पे आप थोड़ा सा क्रीज से प्रेस कर लेंगे। देखिए अपना जो नाखून है, नाखून से इस प्रकार से प्रेस कर लें।
अब फ्रेंड्स सबसे पहले आपको करना क्या है, सबसे पहले इसमें नीचे निशान लगाएंगे, क्योंकि दोस्तों ये जो सूट मैं बना रहा हूँ ये बना रहा हूँ एक पटियाला सलवार के साथ, और जो पटियाला सलवार के साथ जो सूट बनता है उसकी लंबाई कम होती है। तो लंबाई इसकी जो टोटल लेनी है हमें वो लेनी छत्तीस इंच। तो ये नीचे से फोल्ड करने के लिए लगभग दो इंच आपको फोल्ड करने के लिए कपड़ा रख लेना है। ये देखिए यहाँ पर मैं थोड़ा कैंची रख लेता हूँ क्योंकि कपड़ा उड़ रहा है बार बार। ये देखिए नीचे से फोल्ड करने के लिए लगभग दो इंच आपको रखना, दो या फिर ढाई भी रख सकते हो। सूट की जो तैयार लंबाई वो है छत्तीस। तो ये देखिए छत्तीस की जगह आपको कितना लेना है, साढ़े छत्तीस इंच, क्योंकि दोस्तों इसमें क्या होता है आधा इंच ऊपर चला जाता है सिलाई में, जब हम तीरे की सिलाई लगाते हैं ना इस प्रकार से। तो सीधा एक निशान खींचें, क्योंकि दोस्तों इसका जो मैं पीछे से गला बना रहा हूँ वो गला बहुत छोटा है, यानी कि सिर्फ तीन इंच का गला बनाएंगे। तीन इंच का जब हम गला बनाएंगे तो उसमें क्या है पीछे से फैलाव नहीं आएगा, इसलिए तीरा आपको पूरा ही लेना पड़ेगा। तो दोस्तों इस सूट का जो तीरा है वो है तैयार चौदह इंच। तो चौदह का आपको आधा करना है, चौदह का आधा कितना होता है, वो होता है सात इंच। तो इस प्रकार से देखें पूरा का पूरा तीरा आपको लेना है, ये देखिए सात इंच, ठीक है। कुछ भी इसमें कम या ज़्यादा नहीं करना, तीरा जितना है उतना ही लेना है। चौदह तीरा तो चौदह का आधा कितना होता है, सात, ठीक है। अब सिंपल फार्मूला ये होता है, जब भी कोई आप ऐसा सूट बना रहे हो जिसका पीछे से गला बिल्कुल छोटा है, एक इंच, दो इंच, तीन इंच, चार इंच, तो उसमें जितना भी आप तीरा रखते हो, मान लेते हैं किसी का तीरा पंद्रह है तो पंद्रह का आधा कितना होता है, साढ़े सात, तो आपको साढ़े सात पर निशान लगाना है। लेकिन इसका तीरा चौदह है यानी कि फोर्टीन, तो चौदह का आधा होता है ये सात, और आपको आर्म होल लेना है आधा इंच बढ़ाकर। आर्म होल आधा इंच बढ़ाएंगे तो कितना हो जाएगा, सात का सात इसका जो है टोटल तीरा है, तो आधा इंच बढ़ाने के बाद हो जाएगा साढ़े सात। तो साढ़े सात पे आपको इस प्रकार से एक निशान लगाना है, बिल्कुल सीधा। ये देखिए। इसके बाद फ्रेंड्स आपको एक निशान लगाना होता है, ये जो आर्म होल वाला मैंने निशान लगाया है, जस्ट इसके नीचे एक निशान आपको लगाना है, लगभग ढाई या फिर तीन इंच आप निशान लगा सकते हो। ये होता है लोअर ब्रेस्ट और अपर ब्रेस्ट के अकॉर्डिंग, ठीक है। ये निशान लगाना जरूरी होता है, इससे कि आर्म होल में झोल नहीं आता। तो बिल्कुल तैयार ना आप बता रहा हूँ मैं, ये जो अपर ब्रेस्ट है इसकी जो तैयार है वो है दस इंच। तो ये देखिए दस इंच पे एक निशान लगा देंगे, ठीक है। लोअर ब्रेस्ट जो तैयार नाप आपको बता रहा हूँ वो है इसका साढ़े नौ, तो इस साढ़े नौ पे एक निशान लगाना है, ठीक है। इसके बाद दोस्तों बात आती है कमर की, तो लंबाई वाली जगह से जो कमर की हम फिटिंग की शेप देते हैं वो देते हैं पंद्रह इंच पे, ठीक है। पंद्रह इंच पे एक सीधा निशान लगा देंगे। और हिप साइज के लिए जो हम निशान लगाते हैं वो होता है जनरली एक जो नाप होता है वो होता है इक्कीस इंच। लंबाई वाली जगह से इक्कीस इंच पे आपको एक निशान लगाना है, ये हो गई इसका हिप साइज़ के लिए। अब दोस्तों जो कमर तैयार है वो इसकी साढ़े आठ है, तो साढ़े आठ पे निशान लगा दिया। और हिप साइज़ जो तैयार है इसका वो है दस इंच, तो ये देखिए दस इंच पे एक निशान लगा दिया। अब ये जो मैंने निशान लगाए इन निशानों को आपस में आपको इस प्रकार से मिलाना है। ये देखें यहाँ से मिला दिया, इधर से इसको मिलाएंगे और इधर इसको इस प्रकार से मिला देंगे। ये देखें अब बात करते हैं इसके घेर की, तो घेर इसका साढ़े दस यानी इक्कीस इंच है, तो साढ़े दस पे निशान लगा दिया। और इस निशान को आपने स्केल की मदद से नीचे तक लेकर जाना है।
ये हो गया इसका घेर। अब दोस्तों बात करते हैं ऊपर से, ठीक है। यहाँ से जो टोटल मैंने कितना लिया था, सात, ठीक है। हम एक नॉर्मल जब सूट की कटिंग करते हैं जिसका गला पीछे से डीप होता है तो जनरली जो तीरा रखते हैं हम रखते हैं छः इंच और बिल्कुल सीधा निशान लगा देते हैं। लेकिन जब कोई आप ऐसा सूट बनाते हो जिसका गला पीछे से छोटा है, ठीक है, तो जैसे यहाँ से लिया है सात इंच, तो आपको इस जगह पे एक निशान लगाना, वो लगाना कितने पे, एक इंच कम करते हुए, वो लगाना आपको छः इंच पे। यहाँ से लिया है मैंने सात और यहाँ से लिया है मैंने छः इंच। अब इस निशान को आपस में इस प्रकार से मिलाएंगे। इसको मिलाने के बाद यहाँ पर दोस्तों एक निशान लगाना आपको एरो का, ठीक है। ये जो एरो का मैं निशान लगा रहा हूँ ये वाला, ये है यहाँ से गोलाई देने के लिए। यहाँ से जो गोलाई दी जाती है वो दी जाती है डेढ़ इंच पर। अब इस गोलाई को देना कैसे, ये देखें, इस प्रकार से इसको मिलाएंगे। ये जो डेढ़ इंच वाला निशान लगा है इसको इस प्रकार से ले जाते हुए यहाँ पे जाके आपको मिला देना है। और इसके अलावा दोस्तों जो सबसे इंपॉर्टेंट काम है वो क्या है, ये देखिए, आपको यहाँ से डाउन करना है लगभग आधा इंच, ये डाउन ज़रूर करना है आपको, ठीक है। ये एक फार्मूला होता है बॉडी स्ट्रक्चर के अनुसार, चाहे लेडीज़ हो या फिर जेंट्स हो, उसके जो शोल्डर पीछे उठे हुए रहते हैं उसका जो स्ट्रक्चर ऐसे होता है शोल्डर का, तो इसलिए हम यहाँ से हल्का सा डाउन करते हैं, आधा इंच आपको यहाँ से डाउन करना है। अब दोस्तों यहाँ से मैं करूँगा कटिंग और इसके अलावा आपको आगे इसमें मार्जिन रखना है इस प्रकार से, ठीक है। लगभग डेढ़ इंच आप मार्जिन रख सकते हो। अब इसकी कटिंग कैसे होगी ये देखें, ये मैं इसका फ्रंट वाला पार्ट काट रहा हूँ, उसके बाद मैं इसका पीछे वाला हिस्सा काटूंगा। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो इस प्रकार से इसका जो आगे वाला हिस्सा है उसकी मैंने कटिंग कर ली है। अब इसी के अकॉर्डिंग आपको उसका जो पीछे वाला हिस्सा है उसकी भी कटिंग करनी है। तो पहले इसको रख लेते हैं साइड में इस प्रकार से, इसको मैं फोल्ड कर लिया और ये जो कपड़ा है इस कपड़े को ऐसे कैसे आग, आगे सरका लें, ये देखिए। अब यहाँ से हम इसका पीछे वाला हिस्सा है जो उसकी हम कटिंग करेंगे, इसको बिल्कुल बराबर रखेंगे इस प्रकार से, नाखून से प्रेस कर लें ताकि अपनी जगह से कपड़ा हिले नहीं। अब जो फ्रंट वाले पार्ट की आपने कटिंग करी है इसको इसके ऊपर इस प्रकार से सेट करना है, देखें बिल्कुल इसके बराबर रखेंगे। ये देखिए नीचे से बिल्कुल ये बराबर कर लिया मैंने और यहाँ से देखें बिल्कुल बराबर है। हर जगह से आपको बिल्कुल सेम टू सेम कटिंग करनी है। बस एक जगह आपको ध्यान रखना है, जो पीछे वाला पार्ट होता है ये वाला, ये आपको आधा इंच बड़ा काटना है। अब आप पूछोगे कि आधा इंच बड़ा क्यों कट रहा है, तो दोस्तों सूट चाहे किसी भी टाइप का क्यों ना हो, पीछे वाला जो हिस्सा होता है हमेशा हम आधा इंच बड़ा काटते हैं। उसके पीछे जो सबसे बड़ा कारण ये होता है कि बहुत से लोगों की शिकायत ये होती है कि सर हमारा जो गला है वो पीछे की तरफ भागता है। उसके पीछे कारण यही होता है कि आगे पीछे के दोनों पल्ले बराबर काट देते हैं तो गला क्या है कि सेट नहीं होता। तो जब भी कटिंग करो पीछे का पार्ट आपको कम से कम आधा इंच बड़ा काटना है, इससे क्या है गला पीछे की तरफ नहीं भागता। तो फ्रेंड्स फ्रंट और बैक की कटिंग मैंने कर ली है। एक कट आपको लगाना है यहाँ पर। इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब ये होता है कि नीचे से इतना फोल्ड करना है। एक कट आपको लगाना है यहाँ पर, इसका मतलब ये है कि यहाँ तक आपको सिलाई लगानी है फिटिंग की, ठीक है। इसके अलावा आप, आप चाहें तो एक कट यहाँ पर भी लगा सकते हो, हालांकि इसकी ज़रूरत नहीं है। तो दोस्तों इतना काम होने के बाद अब आपको क्या करना है, इसमें करेंगे पीछे वाले गले की कटिंग। तो ये देखिए पीछे वाले गले की कटिंग आपको कैसे करनी है, क्योंकि पीछे से गला बहुत छोटा बन रहा है, कितना, सिर्फ तीन इंच का। तो आपको करना क्या है, तीन की जगह साढ़े तीन पे आपको निशान लगाना ही है, क्योंकि आधा इंच ऊपर सिलाई में चला जाएगा। तो साढ़े साढ़े तीन पे आप कटिंग करो तो तीन इंच गला आपका तैयार बनेगा। गले की चौड़ाई रखेंगे वो रखेंगे पौने तीन इंच।
ये देखें, इस प्रकार से सीधा करें और यहाँ पे आपको हल्की सी गुलाई देनी है। गुलाई देने के साथ इसके गले की कटिंग हो जाएगी। देखें, पीछे के गले की कटिंग हो चुकी है। अब दोस्तों इसमें एक चीज़ आपको समझा देता हूँ, जब आप इस प्रकार का कोई सूट बनाते हो जिसका गला छोटा है तो उसके जो शोल्डर होते हैं अपने आप ऑटोमेटिक बड़े हो जाते हैं। वरना जैसे हम एक नॉर्मल सूट की कटिंग करते हैं ना, जिसका गला पीछे से डीप हो, ये देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, इसके जो शोल्डर आपको मिलेंगे छोटे मिलेंगे और इसके शोल्डर हमेशा आपको बड़े मिलेंगे जब गला पीछे से छोटा बनता है। तो पीछे के गले की मैंने कटिंग कर ली है। अब बात करते हैं फ्रंट वाले पार्ट की। तो फ्रंट वाले पार्ट में दोस्तों हम गले की कटिंग बुकरम से ही करेंगे, इस पर नहीं काटूंगा। लेकिन जो इसमें सबसे इंपॉर्टेंट काम क्या है वो है आर्म होल की गोलाई। ये देखिए इस प्रकार से आपको आर्म होल की गोलाई देनी है। ये देखें, ये जो टोटल दूरी मैंने ली थी डेढ़ इंच, लेकिन इस डेढ़ इंच को आपने कम कर लेना है, इसको बिल्कुल हाफ कर लेना है। और यहाँ पर जो मैंने निशान लगाए इस निशान पर आपको करनी है कटिंग। ये कटिंग बहुत ज़रूरी होती है, अगर आप ये कटिंग नहीं करोगे तो सूट की जो फिटिंग है आपकी नहीं बैठेगी, आर्म होल में फुग्गे बनेंगे, झोल आएंगे। तो इस प्रकार से दोस्तों आपको मैं दिखाता हूँ फ्रंट और बैक की मैंने कटिंग कर ली है। और ये देखें इस प्रकार से ये बिल्कुल प्रॉपर इसकी फिटिंग में हो चुकी है। अब बात करते हैं इसकी बाजू की। हालांकि बाजू की कोई ज़रूरत नहीं है आज की वीडियो में, लेकिन फिर भी मैं आपको बताता हूँ कि बाजू की कटिंग कैसे करनी है। ये देखें कपड़ा बहुत है हमारे पास, साइड से बचा हुआ है। बाजू चाहे आप छोटी बनाओ चाहे बड़ी बनाओ। तो फिलहाल जो इसके अंदर जो बाजू हमने बनानी है दोस्तों, बाजू का जो नाप है वो है थ्री फोर्थ यानी पौन बाजू। तो पौन बाजू कैसे बनानी है देखें, कपड़ा ये है, इसको इस प्रकार से डबल कर लेते हैं। प्लेन कपड़ा मैं इसलिए यूज़ करता हूँ ताकि निशान फिटिंग के आपको आसानी से दिख जाए, मार्किंग वगैरह दिख जाए। कपड़ा डबल कर लिया है। डबल करने के बाद इसे इस प्रकार से फोर फोल्ड कर लेते हैं। ये देखिए फोर फोल्ड मैंने कर लिया है। फोर फोल्ड करने के बाद दोस्तों सबसे पहले जो इंपॉर्टेंट जो काम होता है इसमें वो होता है एक निशान, कौन सा, ये वाला। इस निशान का मतलब ये होता है, इसको बिल्कुल सीधा कर लेते हैं काट के, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ से आधा इंच छोड़ते हुए, क्योंकि आधा इंच ऊपर मार्जिन में चला जाएगा। बाजू की जो लंबाई तैयार है वो है थ्री फोर्थ बाजू है, तो पंद्रह इंच बाजू की लंबाई है। तो ये देखिए पंद्रह इंच हो गई बाजू की लंबाई, ठीक है। और आगे से फोल्ड करने के लिए एक इंच डेढ़ इंच आप ले सकते हो। बाजू की जो गोलाई आगे से तैयार है वो है दस, और दस का आधा कितना होता है पाँच। यहाँ से एक निशान लगाना आपको तीन इंच पर, और इस निशान को बिल्कुल सीधा आपने इस प्रकार से खींचना है। इसके बाद दोस्तों आपको करना क्या है, इसके बाद जो सबसे मेन जो काम होता है वो होता है आर्म होल की गोलाई देनी कैसे। यहाँ से आपको ढाई इंच तक बिल्कुल सीधे चलना है, ये देखें बिल्कुल सीधा चलना है, ठीक है। और इसके बाद यहाँ से आपको घुमाव देना है, और इस घुमाव को कहाँ जाके मिलाना है, ये देखें नीचे जाके मिलाना है। और कितना मिलाना है ताकि आपकी जो बाजू है, बाजू का आर्मोल सूट के आर्मोल के साथ बिल्कुल परफेक्ट आए। तो पहले इसको मैं अलग कर लेता हूँ, ये देखिए इसको मैंने अलग कर लिया है। अब देखिए दोस्तों बिल्कुल आसान तरीका आपको बताने जा रहा हूँ। ये देखिए आपको इसको यहाँ से पकड़ना है, फ्रंट और बैक को दोनों को, ठीक है। ये आधा इंच यहाँ से दबा लें क्योंकि आधा इंच सिलाई में चला जाएगा, और इसको इस प्रकार से रखें। ये देखें ये कहाँ पर आ रहा है, ये आ रहा है आपका इस जगह पर। तो यहाँ पर एक निशान लगा दें, बिल्कुल परफेक्ट आपकी फिटिंग आएगी आर्म होल की, कोई इसमें दिक्कत आपको नहीं आएगी। इन निशानों को आपस में इस प्रकार से मिला लें, ये देखें। और यहाँ पे तो आपकी फिटिंग की सिलाई आ जाएगी, और एक्स्ट्रा मार्जिन आप इसमें इस प्रकार से रख सकते हो। ये देखें बाजू की कटिंग कैसे करनी है।
तो फ्रेंड्स इस प्रकार से आप देख सकते हो मैंने बाजू की भी कटिंग कर ली है। अगर यहाँ पर आपका कपड़ा थोड़ा कम पड़ रहा हो तो आप छोटे से जोड़ भी लगा सकते हो। एक यहाँ पर सेंटर में कट लगा दें और जिस प्रकार से दोस्तों मैंने सूट के फ्रंट वाले पार्ट में आर्म होल की कटिंग करी थी, इसी प्रकार से आपको यहाँ से भी हल्की हल्की सी आधा इंच के करीब कटिंग करनी है। देखें इस प्रकार से। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो इस प्रकार से जो आज की वीडियो इसमें मैंने आपको बता दिया है कि अगर आप कोई छोटे गले का सूट बना रहे हो जिसका गला बहुत छोटा हो उसकी कटिंग कैसे की जाती है। तो अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, हमें सपोर्ट करें। Thank you very much.